Hello friends, welcome to target in goal. Friends, इस वीडियो में हम जो जेल वार्डन की भर्ती है उसका जो syllabus है वो देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए, मैंने ये जो विज्ञप्ति थी उसी को निकाल के रखा है और ये विज्ञप्ति जो निकली थी वो निकली थी फ्रेंड्स नवंबर 29 2018 को। तो इसका जो syllabus है इसमें क्या-क्या आएगा और वो कितना, मतलब उसमें कुछ अंक कितने होंगे, ये सब इसमें से हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जैसे ये जो वैकेंसी थी ये विज्ञप्ति में है, उत्तर प्रदेश कारागार प्रशासन एवं सुधार विभाग में पुरुषों एवं महिलाओं के लिए जेल वार्डन एवं उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग में आरक्षी घुड़सवार पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती होनी थी फ्रेंड्स, है ना। तो इसके लिए देखिए आपने फॉर्म भर दिया गया है और आपने भी भर दिया होगा। और इसमें देखिए ये था इनका पदों का विवरण, है ना, जो आप पहले ही सब देख चुके होंगे। इसमें देखिए पुरुषों का अलग है जेल वार्डन का विवरण, जिसमें से तीन हज़ार बारह पद हैं, और ये महिलाओं के लिए है तो 626 पद थे। इसी प्रकार से देखिए घुड़सवार में पद थे 102 पद थे। तो ये सब विवरण है जो पहले इसमें से आप देख चुके होंगे फॉर्म भरते टाइम। ये देखिए आवेदन की तिथि वगैरह है, खैर ये तो आप सब कर चुके हैं। अब देखिए हम इसमें से देख लेते हैं परीक्षा, है ना, कि परीक्षा का जो शेड्यूल है वो कैसा है। तो फ्रेंड्स इसमें ये देखिए भर्ती प्रक्रिया का शेड्यूल दिया है और ये दिया है परीक्षा का कार्यक्रम। तो परीक्षा का जो कार्यक्रम है उसमें से देखिए ये दिया है इधर पे, ऐसे अभ्यर्थियों जिनके आवेदन पत्र पूर्ण एवं सही पाए जाएंगे उनसे लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। लिखित परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार मतलब बहुविकल्पी प्रकार के प्रश्न आएंगे, है ना। तो वस्तुनिष्ठ प्रकार का प्रश्न पत्र होगा और एक ही प्रश्न पत्र होगा फ्रेंड्स, जो कि 300 अंकों का होगा। इसमें से क्या-क्या होगा देखिए, सामान्य ज्ञान होगा, सामान्य हिंदी होगी, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता के प्रश्न होंगे, मानसिक अभिरुचि होगी, बुद्धिलब्धि एवं तार्किक क्षमता के प्रश्न होंगे। एक बात और कि इसमें से ऋणात्मक अंक दिए जाएंगे अगर आप गलत प्रश्न हल करते हैं, मतलब कि इसमें निगेटिव मार्किंग होगी। इसका पाठ्यक्रम का और डिटेल जो है आगे हम वहाँ पे देखेंगे। और ये देखिए जिससे कि इसमें से जो बताया है कि परीक्षा जो होगी तो एकल पाली में भी हो सकती है, अनेक पाली में भी हो सकती है और एक दिन से कई दिनों में भी हो सकती है। और ये डिपेंड करेगा कि संख्या कितनी है एग्ज़ाम देने वालों की। एक बात और कि इसमें से कि ये देखिए नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया, प्रासामान्यीकरण की प्रक्रिया इसमें से अप्लाई की जाएगी, जो कि पुलिस के देखिए भर्तियों में की गई है। यदि अगर ऐसा है कि एक से ज़्यादा पालियों में अगर परीक्षा होती है तो प्रश्न पत्र को देखते हुए नॉर्मलाइजेशन इसमें से यूज़ किया जाएगा फ्रेंड्स। अब यहाँ पर हम सीधे नीचे आते हैं और देखिए इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं डिटेल में कि किस पोर्शन में क्या-क्या इसमें से आने वाला है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, लिखित परीक्षा का कार्यक्रम यहाँ पर है। तो इसमें से देखिए हम देख रहे थे कि सामान्य ज्ञान है पहले, तो सामान्य ज्ञान में देखिए क्या क्या है। इसमें से देखिए एक ही उसमें टॉपिक सिर्फ दिया है और उसके अंदर सारी चीज़ें होंगी। कैसे? जैसे देखिए इन्होंने दे दिया समान विज्ञान, तो समान विज्ञान के अंदर अब समान विज्ञान आ गई पूरी। तो समान विज्ञान, भारतीय, भारत का इतिहास, भारतीय संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति, भारतीय कृषि, वाणिज्य एवं व्यापार, ये फ्रेंड्स समान अध्ययन के अंतर्गत है आ रहा है सब, है ना। तो इसको आप चाहें तो फ्रेंड्स समान ज्ञान के अंदर ये नोट भी कर सकते हैं जो मैं आपको बताता जा रहा हूँ, है ना। तो और इसके आगे देखिए भारतीय कृषि, फिर वाणिज्य एवं व्यापार, जनसंख्या, पर्यावरण एवं नगरीकरण, भारत का भूगोल तथा विश्व का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन, उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति और सामाजिक प्रथाओं के संबंध में विशिष्ट जानकारी, उत्तर प्रदेश में राजस्व, पुलिस व सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था, मानवाधिकार, आंतरिक सुरक्षा तथा आतंकवाद, भारत और उसके पड़ोसी देशों के बीच संबंध, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व के समसामयिक मतलब करंट अफेयर है ना, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के समसामयिक विषय अर्थात करंट अफेयर, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय संगठन, विमुद्रीकरण है ना, जो उन्नीस सौ इक्यानवे जो में ये मतलब कई जगह बार हुआ है विमुद्रीकरण का हम कह सकते हैं कि जैसे अभी नोटबंदी हुई ना तो ये विमुद्रीकरण ही है, तो कई बार जो किया गया तो विमुद्रीकरण और उसका प्रभाव, साइबर क्राइम, साइबर क्राइम जो हैकिंग कर लेते हैं वो वो चीज़ें, ठीक है, वस्तु एवं से, सेवा कर, पुरस्कार सम्मान, देश राजधानी मुद्राएं, महत्वपूर्ण दिवस, अनुसंधान एवं खोज, पुस्तक और उनके लेखक, सोशल मीडिया कम्युनिकेशन। तो ये रहेगा फ्रेंड्स कितना किसमें, सामान्य ज्ञान में। आगे देख लेते हैं सामान्य हिंदी में क्या क्या रहने वाला है। तो ये देखिए सामान्य हिंदी है, इसमें से क्या क्या है अलग अलग करके दिया है कि पहले नंबर में हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएं, मतलब इंट्रोडक्शन रहेगा इसमें से आ, हिंदी का, और अन्य भारतीय भाषाओं का इंट्रोडक्शन, जो कुछ भाषाओं के शब्द वगैरह आ जाते हैं तो, तो हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएं। दूसरा हिंदी व्याकरण का मौलिक ज्ञान, इसमें क्या क्या, हिंदी वर्णमाला, तत्सम तद्भव, पर्यायवाची, विलोम, अनेकार्थक वाक्यांशों के लिए एक शब्द, समरूपी, भिन्नार्थक शब्द, अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध करना, लिंग, वचन, कारक, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, काल, वाच्य, अव्यय, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास और विराम चिन्ह, मुहावरे एवं लोकोक्तियां, रस, छंद, अलंकार आदि। तो ये आएगा सब इसके ग्रामर वाले पोर्शन में, है ना, हिंदी व्याकरण वाले पोर्शन में। इसके साथ अपठित बोध है ना, अपठित जो गद्यांश आता है वो, प्रसिद्ध कवि, लेखक एवं उनकी प्रसिद्ध रचनाएं और हिंदी भाषा में पुरस्कार और थोड़ा सा विविध का पोर्शन, तो ये आएगा सामान्य हिंदी में। इसके बाद यहाँ पर देखिए संख्या संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता, मतलब न्यूमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी, इसमें से क्या क्या आएगा। तो देखिए इसको इन्होंने कई पोर्शन में बांटा है। तो हमारा यहाँ पे का पोर्शन जो है इसमें संख्यात्मक योग्यता है। तो संख्यात्मक योग्यता में क्या क्या आने वाला है, नंबर सिस्टम मतलब संख्या पद्धति आएगी, फिर आएगा सिंप्लीफिकेशन यानी सरलीकरण, फिर इसके बाद में आएगा दशमलव और भिन्न। अब देखिए यहाँ पे ये मैथ जैसे ही कुछ आ, मतलब सब है, तो संख्यात्मक योग्यता में आप मैथ समझिए कि मैथ आएगी। अब मैथ भी क्या एक नॉर्मल मैथ आएगी, है ना, जो आ, कहते हैं कि मतलब हाई स्कूल लेवल तक की लगभग वो देते हैं। तो दशमलव और भिन्न आएगा। इसके बाद देखिए फिर ये महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक आएगा। इसके बाद अनुपात और समानुपात है, प्रतिशत है, लाभ हानि है, छूट है, है ना, डिस्काउंट है, सिंपली, और ये सिंपल इंटरेस्ट मतलब साधारण ब्याज है, और चक्रवृद्धि ब्याज है, भागीदारी है मतलब पार्टनरशिप है ना, एवरेज औसत है, और समय और वर्क है मतलब कार और समय और कार है। और इसके बाद देखिए समय और दूरी है, सारणी और ग्राफ का प्रयोग है ना, जैसे पाई चार्ट है, दंड आरेख है, तो ये भी इसमें से आएगा। मेंसुरेशन की चीज़ें भी आएंगी थोड़ा सा, और अंक गणितीय संगणना व अन्य विश्लेषणात्मक कार्य भी इसमें से आ सकते हैं, जो कि देखिए एक नॉर्मल लेवल का ही आएगा, लेकिन इसमें से सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी फ्रेंड्स। अब देखिए मानसिक योग्यता, मानसिक योग्यता में क्या क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर ये रीजनिंग है, आप ये मान लिए है ना, मेंटल एबिलिटी जो है ये रीजनिंग है पूरी। इसमें क्या क्या है देखिए, लॉजिकल डायग्राम मतलब तार्किक आरेख है, फिर है जैसे संकेत संबंध मतलब सिंबल रिलेशनशिप इंटरप्रिटेशन, ये चीज़ें हैं जैसे। और इसके बाद प्रत्यक्ष बोध मतलब जैसे हम कह सकते हैं एक डायग्राम दे के पूछ सकता है वो, है ना, कि इसमें से कितने त्रिभुज हैं, चतुर्भुज हैं, इस तरह वाला भी आ सकते हैं। और इसके साथ देखिए शब्द रचना है, परीक्षण है, और अक्षर संख्या है जैसे सीरीज वगैरह हैं, श्रृंखलाएं हैं, शब्द और वर्णमाला में आंशिक समरूपता सीरीज में दे देता है कि इनमें से कौन सी भिन्नता है वो, तो शब्द और वर्णमाला में आंशिक समरूपता है। और व्यवहारिक ज्ञान परीक्षण है, और ये डिस्टेंस दिशा वाला परीक्षण है मतलब दिशा ज्ञान परीक्षण है, और आंकड़ों का तार्किक विश्लेषण है, प्रभावी तर्क है, अंतर्निहित भावों का निश्चय करना। तो ये चीज़ें आएंगी किसमें, मानसिक योग्यता में मतलब मेंटल एबिलिटी में।
आ, इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, इसमें और भी है एक चीज़, ये है देखिए मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्धि एवं तार्किक क्षमता। इसका देखिए syllabus इन्होंने फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा, बहुत मतलब ज़्यादा बना रखा है, तो इसमें से काफ़ी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, लेकिन एक चीज़ से दूसरी चीज़ें थोड़ी सी कनेक्टिंग हैं तो आपको थोड़ा सा सुविधा भी रहेगी पढ़ने में। वैसे मानसिक अभिरुचि, मेंटल एप्टीट्यूड जो है उसमें देखिए क्या क्या है इसमें से। इसमें है जैसे निम्नलिखित के प्रति दृष्टिकोण। अब आपका दृष्टिकोण कैसा है, जैसे जनहित के लिए, मतलब पब्लिक इंटरेस्ट में आपका जो लॉजिकल है वो, जैसे कि पूछा जाएगा कि अगर पब्लिक में ये समस्याएँ हैं तो आप क्या करेंगे, तो इस तरह की चीज़ें हैं ना। फिर लॉ एंड ऑर्डर, मतलब कि जो नियम कानून है उनसे संबंधित चीज़ें आएंगी कुछ, और कानून व्यवस्था है, सांप्रदायिक सद्भाव है, अपराध नियंत्रण है, विधि का शासन है, और अनुकूलन क्षमता। इसके बाद देखिए व्यावसायिक सूचना बेसिक स्तर की, पुलिस प्रणाली क्या है, पुलिस प्रणाली का पूरा ढांचा, और समकालीन पुलिस के मुद्दे एवं कानून व्यवस्था, व्यवसाय के प्रति रुचि, और इसके साथ मानसिक दृढ़ता कैसी है, तो मानसिक दृढ़ता से संबंधित कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं। अल्पसंख्यकों एवं अल्प अधिकारों अधिकार वाले व्यक्ति हैं जो उनके प्रति संवेदनशीलता कैसे है, और लैंगिक संवेदनशीलता मतलब जेंडर इक्वलिटी वाले जो भी बातें हैं, जैसे कि महिलाओं के प्रति सेंसिटिविटी का क्या वो है, तो वो उस तरह से भी इसमें से प्रश्न आएंगे। इसमें से एक पोर्शन और रेफरेंस बुद्धि लब्धि का, आईक्यू का, जिसमें क्या क्या आएगा देखिए, संबंध व आंशिक समानता परीक्षण, मतलब कि ये चीज़ इसमें आएगी, और इसके साथ साथ में आएगा इसमें आसमान को चिन्हित करना, वही कि कई चीज़ें दी जाएंगी उसमें से कहा जाएगा कि कौन सा भिन्न है वो वाला। इसके बाद श्रृंखला वाला आएगा, वही है ना, नंबर सिस्टम से या किसी उससे दे दिया जाएगा और आपको श्रृंखला पूरित करनी होगी। संकेत लिपि और सांकेतिक लिपि, मतलब ये कोडिंग डिकोडिंग है, है ना, साधारण भाषा में कोडिंग डिकोडिंग है। और ये देखिए दिशा परीक्षण, अब देखिए ये चीज़ें ऊपर वाले उससे मिलती हैं रीजनिंग से, तो आप दोनों को एक साथ कंबाइन करके पढ़ सकते हैं। रक्त संबंध, ब्लड रिलेशन का है, वर्णमाला से संबंधित चीज़ें हैं। इसके बाद वही देखिए समय वाली ही कुछ चीज़ें हैं, समय परीक्षण है, वैन आरेख है, चार्ट है, और इसके बाद गणितीय योग्यता है, इसमें से कुछ, इसमें से वही सीरीज वगैरह आ जाती हैं। इसका एक पोर्शन फ्रेंड्स और दिया है देखिए यहाँ पे, तार्किक क्षमता, मतलब कि जो लॉजिकल या जो रीजनिंग एबिलिटी है वो क्या है, है ना। तो रीजनिंग एबिलिटी में देखिए समरूपता, समानता, भिन्नता, खाली स्थान भरना, समस्या को सुलझाना, विश्लेषण निर्णय, निर्णायक क्षमता, और इसके बाद देखिए स्मृति परीक्षण है, विभेदन क्षमता है, पर्यवेक्षण है, और रिलेशनशिप्स हैं, अवधारणाएँ हैं, अंकगणितीय तर्क हैं, शब्द और आकृति वर्गीकरण है, और इसके बाद अंकगणितीय श्रृंखलाएं हैं। ये देखिए सब मैच करता हुआ आ रहा है, लेकिन इन्होंने बहुत इसको लार्ज कर दिया है थोड़ा सा खींच के। अमूर्त विचारों व प्रतीकों तथा उनके संबंधों में सामंजस्य की स्थापना करना। तो ये फ्रेंड्स इस तरह से ये इतना ज़्यादा syllabus है। अब इसको देखो आपको पढ़ना कैसे फ्रेंड्स। पहले तो आप एक काम ये करिए कि जो हिंदी है, देखिए हिंदी अभी से सब पढ़ना शुरू करना है। अगर इसको आप लंबा टाइम देंगे तभी आप इसको सही से कंप्लीट कर पाएंगे। तो हिंदी है, इसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। इसके साथ साथ में जो जीएस वाला पोर्शन था, जो ऊपर जनरल नॉलेज वाला पोर्शन था, तो उस सामान्य ज्ञान वाला, उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। उसमें आप धीरे धीरे एक एक पोर्शन पढ़ते जाइए। जैसे हिस्ट्री है तो हिस्ट्री है, फिर जियोग्राफी है, उसका पॉलिटी का थोड़ा सा सेक्शन था संविधान वगैरह का, वो पढ़ते जाइए। यूपी स्पेशल को थोड़ा थोड़ा देखते जाइए। मतलब कि एक साथ फ्रेंड्स नहीं पढ़ पाएंगे इसको आप। और एक चीज़ इसमें से आप करिए, अभी अभी देखिए इसमें से कई पोर्शन कई तरह के तो आप देख पा रहे हैं, लेकिन आपको पहले शुरुआती जो ठोस तरह से करना है वो कुछ चीज़ों में कैसे फोकस करना है कि पहले हिंदी, जीएस, जीएस के देखिए कई पोर्शन है वो, और इसके बाद आप मैथ शुरू कर लीजिए, और रीजनिंग आप कॉमन पहले पढ़िए। कॉमन का मतलब ये है कि आप इससे एक चीज़ ये भी कर सकते हैं कि जो syllabus बताया गया है आप अपनी बुक में उनको मार्क भी कर सकते हैं, और मार्क करने पर आप पाएंगे कि कुछ चीज़ें मैच कर रही हैं तो एक साथ ही आप उसको पढ़ सकते हैं। तो ये चार चीज़ें फ्रेंड्स इसमें से पढ़ना आप पहले शुरू कीजिए। फिर इसके बाद में इसी रीजनिंग वाले पोर्शन से या किसी भी पोर्शन से जो टॉपिक बचते जाएं उन टॉपिक्स को आप क्या करेंगे, फिर निकाल निकाल के पढ़िएगा कि हाँ ये रह गया है, अब इसको पूरा पढ़े जाए, है ना। तो इस तरह से करिए। अच्छा, अब देखिए इसमें से कुछ चीज़ें अगर आप चाहें तो अपना अपना तो मैटर आप प्रेफर ही कर रहे होंगे, और इस चैनल से भी कुछ चीज़ें आप पढ़ सकते हैं फ्रेंड्स। इसमें जो हिंदी है वो काफ़ी अच्छी पढ़ाई जाएगी और काफ़ी वीडियोज़ उसमें पढ़ा भी दिए गए हैं। इसके साथ साथ में देखिए जो इसमें से उत्तर प्रदेश स्पेशल जो पढ़ाया गया है वो नंबर एक का है। इसको आप अगर सही से पढ़ लेंगे तो उत्तर प्रदेश से आपको लगभग सारा कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके बाद में जो जीएस का पोर्शन है, तो जैसे साइंस का पोर्शन है, साइंस इसमें बहुत अच्छी पढ़ाई गई है फ्रेंड्स, और इसके साथ में जियोग्राफी काफ़ी है इसमें, तो जियोग्राफी है, साइंस है। तो जीएस का ये जो सारा पोर्शन है आप इसी भी अगर चाहें तो इससे भी तैयार कर सकते हैं, और बाकी आपके पास जो मैटर हो आप उससे भी तैयार कर सकते हैं। तो मेरे कहने का तात्पर्य ये है कि जहाँ से भी आपको सुविधा हो रही हो उस हिसाब से आप इसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। और अब इसमें से और जो आपकी रिक्वायरमेंट हो वो आप बता भी सकते हैं, तो उसके हिसाब से भी हम आपको वीडियोस प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। और यदि इस चैनल में फ्रेंड्स आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। तब उसका आप।